हाई दोस्तों असलावलेकूम कैसे आप लोग मेरा मनबील है iOS 16.6.1 का फाइनल स्टेबल वर्जिन अपल ने कर दिया रिलीज क्या ये वर्जिन जो है आपके कुछ काम का है क्या कुछ इसमें कोई खास फीचर है क्या ये वो green screen के issue को fix करता है या फिर आपके phone पे green screen लिखे आ जाता है इस सारी चीज़ों के बार आए वाँ हैं आज हम इस वीडियो में बात करने वाले है iOS 16.6.1 जो update है इसका size है सिर्फ 245 MB के आसपास का और यहाँ पे आपको make sure करना है जो beta updates के लिए अगर आपने register का भी किया होगा तो उसको off रखे अगर आप उसको on रखेंगे तो ये 5-6 GB के आसपास का update भी आपको देखने मिल सकता है तो बस इसको off कर दो और यहाँ पे आपको 245 या 250 MB के आसपास का जो update है वो देखने मिलेगा बहुत ही छोटा सा update है और क्या इसके अंदर खास है वो हम check out करेंगे सबसे पहले हम देख लेते यहाँ पे कि इसके अंदर update से पहले का और बात का जो statistics है जो data है वो कैसा रहा है तो यहाँ पे update के पहले था iOS version 16.6 और उसके बाद यहाँ पे जो available free space थी update से पहले वो थी 300 GB के आसपास की मेरे iPhone 14 प्लस पे और यह है मेरा iPhone 14 प्लस 512 GB वाला इस पे जो cover लगावा जो case लगावा है इसका link description में आपको चाहे तो purchase कर सकते coupon code भी है discount वाला इसके बाद यहाँ पे देख लेते है build number तो पहले का build number था 20G75 और update से पहले का modem firmware था वो था 1.80.02 अब update के बाद जो है iOS version होगा 16.6.1 available free space जो कुछ MB से घड़ गई है तो यहाँ पे मैं इसके बिल्कुल भी concerned नहीं हूँ और इसके बाद जो नया build number आपको देखने मिल रहा है वो है 20G81 और इसके बाद आपको जो modem firmware देखने मिल रहा है वो है 1.80.02 जो के वो ही modem firmware है जो update से पहले था यानि कि इस update के अंदर modem firmware भी जो है वो नया नहीं है अब यहाँ पर इस वाल update में what's new जो है वो check out कर लेते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी चीज जो है वो mention नहीं है कि इस update में क्या नया है और सच में इस update के अंदर कुछ नया नहीं है तो बिल्कुल भी आपको को नहीं भी नया फीचर जो है इस update पर देखने नहीं मिलेगा जैसा आपका फोन update से पहले था सेम फीचर के साथ अपडेट के बात भी रहेगा लेकिन इस update के अंदर कुछ important security fixes, security update जो है वो apple ने पुश किया है और यह apple की website है इस पर चलके हम check out कर लेते हैं तो यहाँ पर फिक्स किया है जिसके अंदर buffer overflow हो रहा था और उसके बाद यहाँ पर वालेट से रिलेटेड जो है वैलिडेशन इसु था जिसको apple ने फिक्स किया है इसके अलावा यहाँ पर कोई भी security fix भी नहीं है तो बहुत ही चोटा सा update है जिसके अंदर चोटे मुटे fixes किया apple ने अब इंप्रूब्मेंट भी आप जो है expect नहीं कर सकते रही बात बैटरी की तो यहाँ पे देख सकते हैं यह हम बैटरी के अंदर चले आते बैटरी अंदर चार्जिंग में जाते तो 100% capacity है अपडेट करने से बैटरी हेल्ट जो है कम नहीं होती है और कम हो चुकी है पहले से तो अगर में stable version पर ही रहता हमेशा यह क्यों कि beta version पर गया तो वह 92 पर चले गी जनरल performance तो दोस्तों एकदम fantastic है कोई issue नहीं है कोई glitches यहाँ पर मुझे नजर नहीं आ रहे है इसके अंदर अब रही बात Geekbench के scores की जिसमें हमको performance के आपर पता चलता है कि Apple नहीं यहाँ पे points दर दर वही फरक है इसके लाब कोई फरक नहीं है और computational benchmarks भी चेक कर लेते तो यहाँ पर 24 July का था 12,788 और आज का है 12,647 तो again 19-20 का फरक है जादा कोई difference नहीं है 12,500 से लेके 13,000 के बीच में हमेशा रहता है यह 12,000 से 13,000 के बीच में हमेशा रहता है iPhone 14 के non pro models का benchmark GPU के मामले म तो कोई issue आपको यहाँ पर नहीं आगा जैसा performance था वैसे performance आपको यहाँ पर देखने मिलेगा अब green screen issue के बारे बात कर ले तो यहाँ पर green screen issue से related कोई भी fix Apple ने इस update में ना push किया है ना उसके बारे mention किया है ना उसके बारे acknowledge किया है ना बोला है कि आईए हम आपको free में replace करक करने से हो भी सकता और नहीं भी हो सकता है मेरे phone पर नहीं हुआ है यह मेरा 14 प्लस है और यह OLED डिस्प्ले के साथ ही आता है और भी मेरे phones है बहुत सारे लेकिन किसी में मुझे green screen का issue आता है software update करने से और green screen का issue जो है वो एक hardware issue है और वो fix कैसे करना है मैंने आपको एक video dedicated बना सकता है लेकिन आपको उसके उनके साथ जगड़ा करना पड़ेगा अगर आप जगड़ा कर सकते हैं influence लगा सकते हैं अपनी बात के लिए उनको convince कर सकते हैं तो वो लोग करके देंगे otherwise उनकी तरफ से कोई भी यहां पर assurance नहीं है कि वो problem हमारी तरफ से आया है और आप उसके क्या निकल के आता है वो वीडियो में आप चेक आउट कर सकते हैं इसका लिंक आपको description में मिलेगा क्या आपको iOS 16.6.1 पे update करना चाहिए अगर आपको लग रहा है कि आपका phone warranty में है आपको tension नहीं होने वाली update करने से तो update आप कर लो अगर आपको लग रहा है कि नहीं अगर चीज नहीं है जिससे आपका कोई data breach हो जाएगा या कुछ हो जाएगा तो आप अगर अगर इस update पर खुश हो उस पर रहना चाहते हो तो रह सकते हैं अब यहां पर calendar पर देख लेते हैं क्या कुछ होने वाला है बारा सप्टेंबर को जो है आपको Apple event दिखने मिलेगा आपको वीडियो मिल जाएगी रही बात iOS 17 के RC version की तो 12 तरीक के बाद कभी भी Apple उसको पुश कर सकता है वह उसका रिलीज का रिलीज वर्जन होगा और जो स्टेबल वर्जन होगा iOS 17 का वह iPhone जब रिलीज होंगे उस week में आपको देखने मिलेगा याने कि जब आपके हाथ मे आईफोन आने वाले होंगे क्योंकि नए आईफोन के साथ ही वह नया वर्जन आता है अपल ने नए iOS वर्जन के साथ watch OS भी जो है नया वाला वह रिलीज किया है वह 9.6.2 जिसके अंदर वही security fixes है यह आप कर सकते है क्योंकि वह ग्रीन स्क्रीन इशू अगरा कुछ नहीं आ अगर आपको यह case लेना है और इस पर मिलने वाले discount हासिर करना है तो description को आप check out कर सकते हैं और यह जो case नहीं की cases है इन पर मैंने dedicated वीडियो बनाया है उसका भी link drop कर दूँआ वो भी check out कर सकते है इसका drop test वगरा सब करके मैंने उसमें दिखाया है तुमी कता दोस्तों आपक आपको आज का वीडियो पसना होगा पसने लिए को लाइक शेट जरू कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गुडबाए